हेलो एंड वेलकम टू ऑनलाइन कॉंसेप्ट तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे एक्जाम का अगर आप एंटी पीसी कुरूब डी का फॉर्म भड़े होंगे तो आपके लिए बहुत बड़ी खुसकबरी है क्योंकि एक्जाम का जो डेट है वो ल लगवग लगवग एंडनाउंस हो चुका है फाइनल अभी वेबसाइट पर अपलोड नहीं हुआ है लेकिन एक स्पीच में रेलवे बोर्ट चेर्मेन द्वारा एक यूटूब चैनल है उसमें आप देख सकते हूं उनके स्पीच आपको आगे वाले वीडियो में मिल जाता हूं कि जितना भी फॉर्म है लगवग दो करोर 42 लाग फॉर्म भरे हैं जो कि एप्रूवड हो चुका है उसके बाद जो वेकेंसी है जो वेकेंसी का बात करें एक लाग 4,640 वेकेंसी के लिए भरा जाने वाला है तो बिल्कुल आप आगे वीडियो में देख सकते है चेर्मेन का स्पीच पूरा देख सकते हैं आप अच्छे से साथ में मैं बता दू एक इंपॉर्टेंट की 100 दिन आज सी अगर कैलकुलेट करिएगा तो 100 दिन आपको मिला है 100 दिन के अंदर आप बिल्कुल तैयारी कर सकते हैं लगवग तीन महिना का समय आपको मिला है तो क आप में काफी PDF के लिए काफी PDF के लिए मांग होते हैं बुक के लिए सभी चीज के लिए तो आप यहाँ पर हमारे टेलीग्राम ऑनलाइन कॉंसेट 27 के नाम से सर्च कर सकते हैं जोईन हो जाए फेस्बुक पर जोईन हो सकते हैं हमारे सभी सोशल मीडिया को जो हैंडल है व चीज आपको PDF में हो यह कोई भी रिगार्स हो नीचे कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं तो आप दो आप दो आपको प्लिकेशन पर रिकूरूप्मेंट इन वारियस काटेगरीज और वी हैड नोटिफाइड एरां वन लाक फॉर्टी थाजंड शिक्स अड़ चुट्टी अगर जल्ग लाक 40,000,640 वाक इस बासे बासे आपको बीके बीक जाओगार तो सब्कूर अन लाक तापको पाझार्स आप जे प्रैस के अएघी रि自प्समें अटापकेंट प्लिकेशन we had invited applications for these three categories and for one lakh forty thousand six hundred forty vacancies we received two crores two crores forty two lakh applications we received for one lakh forty thousand six hundred forty vacancies and scrutiny of all these two point four two crore applications was completed and then due to COVID we could not conduct this exam because for all these vacancies a computer-based test is to be conducted now considering the COVID situation and also considering that NEET and JE exam is going on smoothly railway has decided that we will start exams for all these three category of vacancies from 15th of December from 15th of December railway is going to start conducting the computer-based test and a detailed schedule will be announced very soon we have completed the scrutiny of all these applications and schedule will be announced very soon so we will see you in the next video thanks for watching